हेलो स्टूडेंट, अभी आपको 11th में ADMISSION लेना है और ADMISSION आपको ऑनलाइन लेना है। कोरोना की वजह से सभी स्कूल बंद है, तो यह ऑनलाइन फॉर्म आपको खुद ही भरना होगा। स्टूडेंट के लिए ONLINE ADMISSION PROCESS 26 जुलाई से स्टार्ट होगा और सभी स्टूडेंट 16 जुलाई से 24 जुलाई के बीच वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन का प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं कि 11 2020 ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। सबसे पहले ब्राउज़र में जाकर हम गूगल पेज ओपन करेंगे। अब हमें यहाँ पे गूगल में टाइप करेंगे 11th admission dot O R G dot in. फिर ये लिंक ओपन हुआ, जो सबसे ऊपर पहला लिंक है उसको हम ओपन क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हमारा गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र का जो पेज है वो ओपन हो गया। ठीक है, अब हमें इसमें रीज़न दिए हुए हैं, ये किस रीजन में हम रहते हैं। मुंबई में रहते हैं, पुणे में रहते हैं, नागपुर में रहते हैं, नासिक में रहते हैं, औरंगाबाद में रहते हैं, अमरावती में रहते हैं। हम मुंबई से फॉर्म भर रहे हैं इसलिए मुंबई में क्लिक करेंगे। अब हमारा पेज ओपन हो गया है। इसमें अभी हमें लॉगिन और पासवर्ड पूछा है, लेकिन हमारा अभी रजिस्टर नहीं किया, तो पहले हम इसके लिए रजिस्टर करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हुआ है। देखिए ऊपर लिखा है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन। तो अप्लीकेंट स्कूल एरिया में हम कहाँ रहते हैं, विथ एमएमआर एरिया, मतलब हम मुंबई में रहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। फिर मुंबई से आउटसाइड मुंबई रहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। या आउटसाइड महाराष्ट्र स्टेट से हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो हम मुंबई में रह रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। अप्लीकेंट स्टेटस, तो अप्लीकेंट स्टेटस क्या है, फ्रेशर है। अगर हमने मार्च 2020 में एग्ज़ाम दिया है तो हम फ्रेशर पर क्लिक करेंगे। अगर हम रिपीटर हैं, 2019 में फेल हुए और मार्च में फिर से एग्ज़ाम दिया है तो हम रिपीटर पर क्लिक करेंगे। और हमने प्रीवियसली 2019 में पास किया, 2018 में पास किया, मतलब 2020 छोड़, मार्च 2020 छोड़कर, तो हम क्लिक करेंगे प्रीवियसली पास्ट पर। ठीक है, तो आप फ्रेशर है तो आप फ्रेशर पर क्लिक कीजिए और आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये आपका एसएससी हो गया। ठीक है, आप महाराष्ट्र बोर्ड से हैं, स्टेट बोर्ड से हैं तो एसएससी, सीबीएसई, आईसीएसई, आईबी, आईजीएससी और एनआई, एनआईओएस और एनी अदर बोर्ड। आप महाराष्ट्र से बाहर के, बाहर से पढ़ के आए हैं 10th, तो आपको ये जिस स्टेट से आए वो स्टेट का आपको बोर्ड सेलेक्ट करना होगा। फिर आगे आप फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पे आपका सीट नंबर भरना है, आपका बोर्ड का सीट नंबर। तो हमने सीट नंबर ये फिलअप किया अपना, और फिलअप करने के बाद फिर हम गेट एसएससी डेटा पे क्लिक करेंगे और हमारा फिर आगे डिटेल भरने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पे ओके करेंगे। ये हमारा मार्च 2020, ठीक है, नाम आ गया अपना। अब वेरीफाई कर लो कि सही कि नहीं सही है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे दिया applicant does not have mobile. अगर आपके पास मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी नहीं है तो आप अपने पेरेंट्स का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल सकते हैं या किसी रिलेटिव का। ठीक है, तो हम यहाँ मोबाइल नंबर ऐड करते हैं।
ये ईमेल आईडी टाइप करते हैं। फिर यहाँ पे पूछा सिक्योरिटी क्वेश्चंस डिटेल्स, ये हमारा पासवर्ड अगर भूल गए तो उसके लिए होता है, तो हम इसमें सिक्योरिटी क्वेश्चंस जो भी ऑप्शन इसमें दिए हैं उसमें से कुछ भी हम लोग ऐड कर सकते हैं। ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर, तो आप उसका आंसर यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है। आप पासवर्ड कुछ भी आठ से पंद्रह डिजिट का कुछ भी कैरेक्टर डाल सकते हैं जो आप या, जो आपको याद रखने में आसान हो। फिर हम आगे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखिए पेज ओपन हुआ है, आपका नाम आया है और ये अप्लीकेंट फॉर्म नंबर और लॉगिन आईडी दिया हुआ है। ये आपका लॉगिन आईडी जनरेट हो गया है। प्रोसीड लॉगिन करेंगे। प्रोसीड लॉगिन किया तो हमें लॉगिन आईडी और पासवर्ड का पेज ओपन हुआ। चलिए अब हम अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पर टाइप करते हैं और यस करेंगे इसको। अब हमारा रजिस्ट्रेशन पार्ट वन फॉर्म हो गया, ओपन हो गया है। अभी इनकम्प्लीट है, अभी इसके अंदर आगे हमें फॉर्म को फिलअप करना है। अभी एप्लीकेशन फॉर्म के आगे हमें पर्सनल डेटा डिटेल डालनी है। अभी हम इसमें पर्सनल डिटेल फिलअप करेंगे। पर्सनल डिटेल यहाँ पे फिलअप है आपका नाम, applicant mobile number, mother's name, father's name, date of birth, आपका सब फिलअप है। अभी हम जाएंगे नेक्स्ट करके एड्रेस डिटेल। अब यहाँ पे हमको एड्रेस फिलअप करना है। यहाँ पे अभी हमें अप्लीकेंट्स कॉन्टैक्ट डिटेल भरना है। यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर वन पे स्टार लगा हुआ है, मतलब यहाँ पे एक नंबर आपको कंपलसरी भरना है। फिर हम सेव और नेक्स्ट करके आगे बढ़ते हैं। देखिए अब ये है कैटेगरी एंड रिजर्वेशन डिटेल्स। अगर आप महाराष्ट्र में रह रहे हैं, ठीक है, और आपके कोई आप किसी कैटेगरी के अंदर आते हैं, रिजर्वेशन के अंदर आते हैं, रिजर्वेशन के अंदर आते हैं, तो आपको उसके रिजर्वेशन का उसका आ, फाइल आपको सपोर्टिंग जो डॉक्यूमेंट है वो जमा करना होगा वेरिफिकेशन के लिए और अप्रूवल के लिए, ठीक है। Are you domicile of Maharashtra, आप डोमिसाइल अगर महाराष्ट्र के डोमिसाइल अगर महाराष्ट्र में रह रहे हैं तो यस क्लिक करेंगे, अगर महाराष्ट्र के बाहर से आए हैं तो आप नो क्लिक करेंगे। बात है कैटेगरी में। कैटेगरी में है does applicant belong to handicapped, दिव्यांग और हियरिंग डिसेबिलिटी कैटेगरी, तो आप अगर हैं तो यस कीजिए, नहीं तो आप नो क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। अब सेकेंड बी है does applicant belong to earthquake और प्रोजेक्ट अफेक्टेड, अगर आप अर्थक्वेक से अफेक्टेड नहीं है तो आप नो क्लिक करेंगे। Has applicant parents have been transfer to online process area, अगर आप ऑनलाइन प्रोसेस एरिया जैसे आप मुंबई में एग्ज़ाम दिए हैं, आपका ट्रांसफ़र हो गया नासिक में, तो आप नासिक से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको ये यस करना है, नहीं तो आपको नो करके आगे बढ़ना है। अब आते हैं डी में, whether applicant grand parents freedom fighter, अगर आपके ग्रैंड पेरेंट्स अगर फ्रीडम फाइटर्स हैं तो आप यस क्लिक कीजिए, अगर नहीं है तो आप नो क्लिक कीजिए।
ठीक है। Does applicant parents belong to serviceman और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी? अगर आपके पेरेंट्स बिलोंग करते हैं सर्विसमैन और इस सर, एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में तो यस कीजिए, नहीं तो आप नो करके आगे बढ़िए। Does applicant belong to sport category? अगर आप स्पोर्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यस क्लिक कीजिए, नहीं तो आप नो क्लिक कीजिए। If you are falling under category orphan, अगर आप ऑर्फेन मतलब अनाथालय से बिलोंग करते हैं तो आप यस क्लिक कीजिए, नहीं तो आप नो क्लिक करके आगे बढ़िए। Have you opted any of pre vocational course? अगर आपने कोई प्री वोकेशनल कोर्स लिया है जैसे स्किल के लिए, ट्रेनिंग के लिए, प्लेसमेंट के लिए, और subject offered under N S Q F at tenth examinations. N S Q F का फुल फॉर्म है the national skill qualification framework. अगर आपने इसके द्वारा कुछ ट्रेनिंग ली है या आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो आप यस क्लिक कर सकते हैं। Do you belong to minority category? अगर आप माइनॉरिटी कोटा से बिलोंग करते हैं तो उस माइनॉरिटी कोटा में एडमिशन चाहिए तो आप यस करेंगे, नहीं तो आप नो करेंगे। Do you want to take admission through in house quota? In house quota का मतलब होता है कि अगर आप उसी कॉलेज में पढ़े हुए हैं, टेंथ तक उसी उस कॉलेज में पढ़े हुए हैं और एडमिशन उधर ही कर रहे हैं तो आपको इन हाउस कोटा सेलेक्ट करना होगा, नहीं तो आप नो कीजिए। फिर सेव करके हमको आगे नेक्स्ट करना है। यहाँ पे देखिए अभी ये हमारा फॉर्म पूरा फिलअप हो चुका है, सारी डिटेल्स हमारे सामने स्क्रीन पे दिख रही है। अब यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म है, इसको क्लिक करेंगे और हमारा ये एप्लीकेशन पूरा हो जाएगा। लॉक एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करते हैं तो हम इसको फिर से डिटेल जो है री एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। इसको लॉक एप्लीकेशन फॉर्म को क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। आपका फॉर्म का पार्ट वन कंप्लीट हो गया। ये हम यहाँ पे लॉक एप्लीकेशन फॉर्म पे कंफर्म करेंगे। एक बार एप्लीकेशन को लॉक करने के बाद फिर से हम इसको मॉडिफाई या एडिट नहीं कर सकते। तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका इलेवेंथ फॉर्म पार्ट वन हो चुका है। जब रिजल्ट आपका निकलेगा तो आपका पार्ट टू फॉर्म ओपन होगा, तब हम part two form fill up करेंगे।